जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का अपने channel H R four U में। मेरे प्यारे बच्चों, आज हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं आवेदन पत्र लिखेंगे। Bihar board में आप परीक्षा में आवेदन पत्र कैसे लिखेंगे। Class tenth के विद्यार्थी हो या क्लास ट्वेल्थ के विद्यार्थी हो, दोनों को पाँच नंबर का आवेदन पत्र लिखेगा। और मैं गारंटी देता हूं कि यदि आप इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो एक नई ट्रिक के साथ आवेदन पत्र लिखना सीख जाएंगे और जो कि कभी नहीं भूलेंगे। तो तैयार हैं आप लोग? तो चलिए अंत तक वीडियो को देख लीजिए। पाँच मिनट का वीडियो और पाँच नंबर आपके लिए तैयार है। देखिए, बस दो ट्रिक याद रखना है। अगर ये दो ट्रिक आप याद रख लेते हो ना तो आपको आवेदन पत्र लिखना आ जाएगा और डेफिनेटली आपको पांच नंबर मिल जाएगा। कौन सा वो ट्रिक है, आइए हम बताते हैं। सबसे पहले एक बात बता दूं, यहाँ पर लाइट पड़ रहा है तो उसको थोड़ा केयर कर लेंगे। सवाल है, शिक्षण शुल्क माफ करने के लिए प्रधानाचार्य को एक आवेदन पत्र लिखें। क्लियर? सवाल समझ में आ गया कि भैया आपका शिक्षा शुल्क यानी पढ़ते हैं उसका फीस जो है माफ करना है, किसको लिखना है पत्र? तो अपने प्रधान अध्यापक को, प्रधानाचार्य को लिखना है। ठीक है, तो इसमें दो चीज आपको याद रखना है। सबसे पहले है ना क्या, तो शिक्षण शुल्क, तो आपको याद रखना है कि लिखना क्या है, ठीक है, तो शिक्षण शुल्क के बारे में। दूसरा किसको, तो प्रधानाचार्य को। किसको? देखिए दो चीज आपको याद रखना है, लिखना क्या है, क्या और किसको, ये दो चीज आपको याद रखना है, ये दोनों चीज आपको याद रखना है। बस क्या लिखना है और किसको लिखना है, दोनों आप याद कर लिए, यहां से आंसर निकाल लेंगे दोनों, फिर आप पूरा इजीली लिख सकते हो। तो सबसे पहले हमको है क्या था, किसको लिखना है, ठीक है, किसको लिखना है, तो प्रधान अध्यापक को कह रहा है, ठीक है। चलिए आइए बताते हैं। सेवा में सबसे पहले क्या लिखेंगे हम, सेवा में प्रधानाचार्य महोदय, क्योंकि कह रहा है किसको, तो प्रधानाध्यापक को, यानी किसको, तो प्रधानाचार्य को लिखना है। तो सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय। क्लियर हो गया। अब आप जिस विद्यालय से हैं, जहां पढ़ते हैं, उस विद्यालय का नाम यहां पर दे दीजिएगा। मैंने लिख दिया उच्च माध्यमिक विद्यालय, आपका जो गांव का नाम होगा, मधुबनी, दरभंगा, सहरसा, आरा, छपरा, खुटौना, जो भी होगा आप इसमें डाल दोगे। तो प्रधानाचार्य महोदय के नीचे में उच्च विद्यालय, माध्यमिक विद्यालय, प्लस टू स्कूल किसी का होगा या पल जो भी होगा वो आप अपने स्कूल का नाम लिख दोगे, ठीक है। तो किसको लिखना था, शिक्षक को लिखना था। क्लियर हो गया। अब क्या लिखना है देखना है, क्या लिखना है, तो क्या रहा, शुल्क माफ करवाना है। क्या करवाना है, शिक्षण शुल्क माफ करवाना है। तो आइए विषय हो जाएगा आपका शिक्षण शुल्क माफ करने हेतु आवेदन पत्र। हो गया क्लियर। क्या करने के लिए, तो शिक्षण शुल्क यानी शिक्षण शुल्क माफ करने हेतु आवेदन पत्र। तो आपका किसको लिखना था, ये यहाँ हो चुका है। क्या लिखना था, ये यहाँ हो चुका है। दो मैटर, दोनों मेथड कंप्लीट। अब आप पांच नंबर की ओर बढ़ रहे हो। अब बस केवल और केवल मैटर लिखना है। मैटर को समझते हैं कैसे लिखना है। तो कह रहा है शुल्क माफ करवाना। तो जब भाई आप किसी से अपना पैसा माफ कराना चाहते हो तो अपने आप को थोड़ा सा नीचा रखना होगा, गिरा करके, यानी कि अपने आप को गरीब दीनहीन बताना होगा, ठीक है। तो कैसे करेंगे, महाशय लिखेंगे। महाशय यानी सर ही, इसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, जो सर आपके शिक्षक है ना, उस सर को लिख रहे हो तो लिखेंगे सर, यानी महाशय।
अब कह रहा है सविनय निवेदन है कि, है ना, सविनय निवेदन है कि मैं दसवीं कक्षा का विद्यार्थी हूँ। जिस क्लास में आप पढ़ते हो, यदि ट्वेल्थ की परीक्षा में लिखोगे तो ट्वेल्थ लिख दोगे, टेंथ की परीक्षा में लिखोगे तो टेंथ लिख दोगे, है ना। सविनय निवेदन यह है कि मैं दसवीं कक्षा का विद्यार्थी हूँ, मैं एक निर्धन परिवार से संबंध रखता हूँ। कहाँ से हूँ भैया, मैं किस परिवार से, तो निर्धन, क्योंकि पैसा ही ना माफ़ करवाना है। आप कहोगे कि हम एक रिच फैमिली के हैं, हम अंबानी के बेटा है, तो पैसा माफ़ नहीं होगा। तो कहना होगा कि हम अब किस परिवार से, तो बाबा हम एक निर्धन परिवार से संबंध रखते हैं, यानी मेरे पिताजी गरीब हैं, ठीक है। आगे कह रहा है मेरे पिताजी इतना कम पैसा कमाते हैं, यानी मेरे पिताजी जो वो बहुत कम पैसा कमाते हैं कि किसी तरह हमें दो वक्त की भोजन मिल जाता है। यानी मेरे पिताजी इतना कम पैसा कमाते हैं कि किसी तरह से दो समय का, है ना, किसी तरह से दो वक्त का रोटी खा लेते हैं। ये ईश्वर की कृपा है, लीला है, वरना अत्यधिक पैसा मेरे पास तो है ही नहीं। क्लियर है, इतना मिल जाता है कि दो वक्त का हम भोजन खा लेते हैं। तो अब यहाँ पर क्या हो गया कि मैटर को समझ गया शिक्षक कि भाई ये गरीब बच्चा है कि पिता इतना कम कमाते हैं कि भैया दो वक्त की रोटी मुश्किल से खा पाता था, बेचारा कहाँ से फीस देगा, तो संभवतः माफ करेगा, ठीक है। आगे, वे मेरे पढ़ाई लिखाई का बोझ नहीं उठा सकते। जब हम दो वक्त की रोटी बड़ी मुश्किल से खाते हैं तो हमारे पिताजी जो है हमारी पढ़ाई लिखाई का बोझ बड़ी मुश्किल से खाना खिलाते हैं, तो पढ़ाई लिखाई का खर्च बिल्कुल ही नहीं उठा सकते। अब पढ़ने वाले को लगेगा कि यार ये तो सही में अपनी दीनता का प्रतीक दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मेन, अच्छा बहुत ज़्यादा लंबा मत लिख देना, पहली बात बता दे रहा हूँ, बहुत ज़्यादा लंबा लिखने से आपको बहुत नंबर दे देगा, ऐसा नहीं होता है। जो एक्चुअलिटी मांग रहा है, जो डिमांड है, वो चीज़ दे दोगे, क्या किसको ये चीज़ दे दोगे तो पाँच नंबर की ओर बढ़ सकते हो। अभी चार नंबर आपका कंप्लीट हो चुका है, एक नंबर बचा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर हो गया कि भैया हम गरीब हैं, मेरे पिता इतना कमाते हैं जो हम आगे आपका फीस जमा नहीं कर सकते। एक और प्रमाण देना होगा क्या, जिससे आप यदि आप किसी से कुछ मांगते हो तो उसको खुश करोगे ना, ये खुश करने का है, बड़प्पन दिखाने का, ठीक है। अतः मैं आपसे प्रार्थना करता हूं कि आप मेरा शिक्षण शुल्क माफ करने का कृपा करें। हाथ जोड़ रहे हैं कि मैं आपसे प्रार्थना करता हूं कि आप मेरा शिक्षण शुल्क माफ कर दें, जिसके लिए मैं सदा आपका आभारी रहूंगा, यानी सदा शुक्रगुजार रहूंगा। यदि आप मेरा शिक्षण शुल्क माफ कर देते हैं तो मैं आपका सदा आभारी रहूंगा। तो अब देखिए कितने टॉपिक में लिखा गया, एक पॉइंट ऐसे लिखना है, ये हो गया, ये आपका दूसरा पॉइंट हो गया, ये आपका तीसरा, महाशय चौथा, और ये अतः जो है वो पांचवा। तो पांच पॉइंट में डिवाइड कर देना है, पांच पॉइंट इक्वल टू पांच नंबर, पांच याद रखना, वन सेवा में, टू प्रधानाचार्य महोदय टॉपिक विषय जो मैटर था, महाशय, उसके बाद अतः लिख देना है, ठीक है। ये हो गया आपका कंप्लीट। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा एक काम कर देना है कि आपका आज्ञाकारी शिष्य, छात्र, स्टूडेंट जो भी लिखना हो आप लिख दोगे। आपका आज्ञाकारी छात्र, यहाँ पर अपना नाम दे दोगे, वर्ग जिस वर्ग में हो यहाँ पर क्लास का नाम लिख दोगे, क्रमांक यानी आपका रोल नंबर क्या है, पचपन है तो पचपन लिख दोगे, पचास है तो पचास लिख दोगे। और ठीक इसके लेफ्ट साइड में थोड़ा सा पैराग्राफ आपका बचा होगा, यहाँ पर आप अपनी तिथि लिख दोगे। क्या लिख दोगे? इस बीच में आपको तिथि लिख देना है। क्या लिख देना है? तिथि लिख देना है। अब आपका क्या हो गया, डेफिनेटली अब आपको पूरा पांच में पांच नंबर मिल जाएगा। समझ में आ गया? पांच टॉपिक मैंने बताया है कि एक दो तीन चार पांच, ठीक है। यहाँ अगर इसको भी जोड़ लेंगे तो ये मिला करके आपका छः हो जा रहा है। इस तरीके से टॉपिक वाइज लिखेंगे तो डेफिनेटली कह रहा हूँ मैं, Bihar board me class tenth हो या ट्वेल्थ के बच्चे हो, उनको आवेदन पत्र में पूरा का पूरा नंबर मिल जाएगा। चलिए फटाक से पहले आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ऐसे ही लिखना, बिल्कुल धांसू तरीके से छाप देना है, ठीक है। तो I hope सारे बच्चों को समझ में आ गया होगा और सारे बच्चे लिख के ट्राई करेंगे, लिख के ट्राई करेंगे, ठीक है। और यदि आप अच्छे से लिख लेते हैं तो मुझे आशा है कि आपको पाँच में पाँच नंबर देगा, एक नंबर भी नहीं काटेगा शिक्षा आपका। क्यों? क्योंकि ये स्ट्रक्चर पे लिखोगे तो इसी स्ट्रक्चर का नंबर मिलता है। तो समझ में आ गया तो कमेंट में बता देंगे कि यस सर हमें समझ में आ गया है, और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर देंगे। आपको समझ में आया अपना सुझाव कमेंट में ज़रूर करेंगे, वीडियो को लाइक कर लेंगे और जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए अगले वीडियो में आपको सारांश बताएंगे, पत्र बताएंगे, आवेदन, सब कुछ मैथिली का भी बताएंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।